दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका prajapati news में। आखिर lal chandan इतना महंगा क्यों बिकता है? दोस्तों अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा जितनी जोरदार थी उसका टॉपिक उतना ही हैरान करने वाला था, जिसमें lal chandan से कैसे लोग मालामाल बनते हैं, उसे बेचकर किस तरह से करोड़ों रुपए कमाते हैं और lal chandan की तस्करी कैसे होती है, ये सब कुछ दिखाया गया। और अब तो उसी का दूसरा पार्ट यानी कि pushpa 2 भी आने वाली है, जिसमें और ज्यादा थ्रिल और सस्पेंस देखने को मिलेगा। पर यहाँ सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर lal chandan इतना महंगा क्यों बिकता है, क्यों इतने बड़े पैमाने पर इसकी तस्करी होती है और ऐसा क्या है इसमें खास कि विदेशों में लोग इसे खरीदने के लिए मुंह मांगे पैसे देने को तैयार हो जाते हैं। सब कुछ बताएंगे, लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है।
वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकॉन भी दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले।
lal chandan, जिसे दुनिया लाल सोने के नाम से भी जानती है, वैसे इसे रक्त चंदन भी कहा जाता है क्योंकि सालों से इसके लिए रक्त बहता आ रहा है। इस बेशकीमती लकड़ी को पाने के लिए तस्कर किसी भी हद तक चले जाते हैं। सबसे पहले सवाल तो ये खड़ा होता है कि आखिर lal chandan इतना महंगा क्यों है? तो दोस्तों साधारण सी बात है, जिस चीज को पाने के लिए जितनी मेहनत लगती है उसकी कीमत उतनी ज्यादा होती है। और lal chandan की अनोखी लकड़ी को कुदरत ने सिर्फ भारत की झोली में डाला है, क्योंकि lal chandan के ये पेड़ केवल तमिलनाडु की सीमा से लगे आंध्र प्रदेश के चार जिलों में ही पाए जाते हैं, नेल्लोर, कुरनूल, चित्तूर और कडप्पा। इन जिलों में फैली शेषाचलम की पहाड़ियों में ही रक्त चंदन के पेड़ उगते हैं, जो इसे बाकी दुनिया के लिए बहुत दुर्लभ बना देते हैं। वैसे दोस्तों lal chandan दुर्लभ होने के साथ साथ बहुत ही ज्यादा फायदेमंद भी है और यही इसकी महंगी कीमत की वजह भी है। lal chandan बहुत ज्यादा गुणकारी होता है, जहां इसका इस्तेमाल सुंदरता को निखारने में होता है। ये स्किन पिगमेंटेशन और मुहासे जैसी स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम में काफी ज्यादा गुणकारी माना जाता है। एक्जिमा के कारण होने वाली सूजन, जलन और खुजली से राहत पाने के लिए lal chandan पाउडर को कपूर के साथ मिला देने पर उसका जो पेस्ट तैयार होता है वो बहुत ही ज्यादा चमत्कारी होता है, जो स्किन को बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, lal chandan से महंगे महंगे फर्नीचर और सजावट के सामान भी तैयार किए जाते हैं।
और तो और ये कई सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को बनाने के लिए भी लाल चंदन का ही उपयोग किया जाता है। इसके अलावा लाल चंदन का नेचुरल कलर कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स और महंगी शराब बनाने में भी इस्तेमाल होता है। आपको बता दें, लाल चंदन के इतने अद्भुत फायदों के कारण ही केवल एक टन लाल चंदन की कीमत पांच करोड़ रुपए होती है, जहां मात्र एक किलो लाल चंदन की कीमत पचास हजार के करीब हो सकती है। यही कारण है कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा स्मगलिंग लाल चंदन की लकड़ी की ही होती है। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि एक साल में बीस हजार करोड़ से भी ज्यादा की लाल चंदन की लकड़ियों की तस्करी करके उसे दुनिया के कोने कोने में पहुंचाया जाता है। इंटरनेशनल मार्केट में लाल चंदन की मुंह मांगी कीमत की वजह भी यही है और इसकी डिमांड पूरी दुनिया में है। पर आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि लाल चंदन की सबसे ज्यादा तस्करी चीन में होती है। हालांकि इस बेशकीमती लकड़ी की डिमांड जापान और मंगोलिया में बहुत ज्यादा है, लेकिन पूरी दुनिया में केवल भारत ही एक ऐसा देश है जहां लाल चंदन की लकड़ियां मिलती है। इसलिए इनकी सुरक्षा के लिए खास तौर पर स्पेशल टास्क फोर्स को रखा गया है। आंध्र प्रदेश के शेषाचलम की पहाड़ियों पर पाए जाने वाले लाल चंदन के इस अनोखे पेड़ की औसतन ऊंचाई आठ से ग्यारह मीटर होती है। लाल चंदन के एक पौधे को पूरी तरह से पेड़ बनने में लगभग पंद्रह सालों का वक्त लग जाता है। इसकी ग्रोथ बहुत धीरे होती है। इसी वजह से लाल चंदन की जो लकड़ियां होती है उसकी डेंसिटी ज्यादा होती है। ऐसे में दूसरी लकड़ियों के मुकाबले लाल चंदन की लकड़ियां पानी में तेजी से डूब जाती हैं, क्योंकि इसका घनत्व पानी से ज्यादा है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि पानी में डूब जाना ही असली और नकली लाल चंदन के बीच का फर्क बताता है। दोस्तों, अगर देखा जाए तो भारत में चंदन की लकड़ियों का काफी खास महत्व है। पूजा पाठ से लेकर त्वचा की सुरक्षा के लिए हर एक चीज में चंदन की लकड़ी का इस्तेमाल होता है। लेकिन लाल चंदन की बात करें तो चीन में खास करके इन लकड़ियों की मदद से कई सारी दवाइयां तैयार की जाती है। लाल चंदन नॉर्मल चंदन के मुकाबले ज्यादा गुणकारी होता है और इसके अंदर पाए जाने वाले औषधीय गुणों की वजह से ही चीन और जापान जैसे देश इससे आयुर्वेदिक दवाइयां तैयार करते हैं। चीन में सिरदर्द से लेकर बुखार और आंखों की दवा बनाने से लेकर लाल चंदन के इस्तेमाल से कई दवाइयां बनती हैं। यही कारण है कि मौजूदा वक्त में लाल चंदन की सबसे ज्यादा डिमांड चीन से ही आती है। हालांकि इसके पीछे एक और कारण है। असल में चीन के अंदर लाल चंदन की लोकप्रियता चौदहवीं शताब्दी में राज करने वाले मिंग वंश के समय से हुई थी। अंग्रेजी अखबार चाइना डेली में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक मिंग वंश के शासकों को लाल चंदन से बने फर्नीचर और सजावटी सामान इतने ज्यादा पसंद थे कि वो सभी संभावित जगहों से इन्हें मंगाया करते थे।
इतना ही नहीं, चीन के शासकों के बीच लाल चंदन की जो दीवानगी है उसका पता इस बात से चलता है कि वहां रेड सैंडलवुड नाम का एक संग्रहालय भी है, जहां लाल चंदन से बने कई सारे फर्नीचर और सजावटी सामान को रखा गया है। आज भी चीन के बड़े बड़े अमीर लोग इस लकड़ी से फर्नीचर बनवाकर उसे अपने घरों में रखना पसंद करते हैं। इतना ही नहीं, लाल चंदन की लकड़ी से बनी कलाकृति और दूसरे सजावट के सामान अपने घरों में रखना लोग शान समझते हैं। और ये केवल चीन का ही हाल नहीं है, बल्कि जापान के लोग भी लाल चंदन से बनी चीजों को लेकर काफी ज्यादा दीवाने हैं। जापान में तो शादी के वक्त दिए जाने वाले पारंपरिक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को बनाने के लिए लाल चंदन की लकड़ी का यही इस्तेमाल होता है। और अब तो यूरोप और अमेरिका वगैरह में भी लाल चंदन से बनने वाली चीजों को लोग पसंद कर रहे हैं। और इसके जो मेडिसिनल बेनिफिट्स है वो जैसे जैसे लोगों को पता चल रहे हैं वैसे वैसे लाल चंदन की डिमांड बढ़ती चली जा रही है। ऐसे में लाल चंदन के तस्करी करने वाले लोग अलग अलग देशों से अपना कांटेक्ट बनाकर रखते हैं। जिस देश में इसकी जितनी डिमांड होती है वहां उसे उतना ही महंगा बेचा जाता है। पर इन सब के लिए सबसे पहले लाल चंदन की लकड़ियों को काटना होता है और फिर उसे छुपा कर ले जाना होता है, क्योंकि पुलिस ने अगर ऐसा करते हुए पकड़ लिया तो लकड़ियों की चोरी करने वाले लोगों को लंबी सजा मिलती है। स्पेशल टास्क फोर्स हमेशा इस काम में लगी रहती है कि कहीं कोई लकड़ियों को धोखे से चोरी तो नहीं कर रहा। कैमरा सर्विलांस से लेकर जगह जगह पर निगरानी करने तक हर एक चीज की जाती है, लेकिन फिर भी लकड़ियों की चोरी करने वाले लोग ऐसे ऐसे हथकंडे आजमाते हैं कि कोई सोच भी नहीं सकता। और ये सारी चीजें आपको पुष्पा मूवी में साफ साफ देखने को मिलती है। और अब तो इसका दूसरा पार्ट भी आ रहा है, उसमें और ज्यादा भयानक तरीके से आपको लाल चंदन की लकड़ियों का पूरा सच जानने को मिलेगा। ऐसे में दोस्तों, आप पुष्पा मूवी को लेकर कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं, कमेंट में बताइए। और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।
दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।